देवाश्री गनेशा देवाश्री गनेशा नमस्कार दोस्तों मैं राम चंदर सिंग बाजया आप सभी का आपके यूटूब चेले में हरदिक स्वागते अभिनंदन करता हूं दोस्तों आज है बीस जुलाई 2020 और आज आपके लिए फिर से एक इसकी जो क्वाटर वन में जो कंप्रेहेंसिव इंकम है ठीक है उसके अंदर जो तीन सो पिचेतर परसेंट की वर्दी लगबग देखने को मिलिया उसकी वज़े से रोकिट बना है और दोस्तों उसके बाद में हम महिंद्रा एंड महिंद्रा फाइनेंस के शेर का चार्ट बने रही है दोस्तों यदि आप किसी अन्य स्टोक्स के भी जो है इस साल के पिछले साल के वाटर फोर की देखने है तो आइब चेक कर सकते हैं यदि आप भी शेर मार्केट में निवेच करना चाहते है और यदि आपके पास कोई डिमेट अकाउंट नहीं है तो डिस्क्रि समय निकाल के एक लाइक जरूर करें तो चली शुरू करते हैं दोस्तों आज का वीडियो दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं कि 18 जुलाई 2020 को महिंद्रा एंड महिंद्रा लिमिटेड ने भी अपने जो 30 जुन 2020 को जो quarter end हुआ उसके financial result जो है वो BACO और NSC को जो है communicate कर दे हैं या जारी कर दिये हैं तो यहाँ पर चलती है आप रिजल्ट की बात करते हैं दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं कि महिंद्रा एंड महिंद्रा फाइनेशल सर्विस लिमिटेट है इसका यह स्टेट्मेंट ओप अनओडिटेड फाइनेशल रिजल्ट फोर्दा क्वार्टर एंडेड जून 30 2020 यानि देखें दोस्तों 30 जून 2020 को जो quarter end हुआ है उसके पिछले साल के quarter 4 दोस्तों पिछले साल के पूरी फाइनेशल यहां पर चर्चा कर लेते हैं क्योंकि यही महिंद्र जो राशी है इसके रेविन्यू जो ऑपरेशन से रेविन्यू जो है वो कितना आया जिसके अंदर देखें ब्याज की राशी है डिविदेंट इंकम है रे पिछले साल के quarter 1 के अंदर देखें महिंद्रा ठीक है फाइनेश को जो है टोटल जो रेविन्यू वहा वहा दो हजार आट सो इकीस पूर्ट एट सेवन करोड रूपे का जो दोस्तों भढ़कर आप देख सकते हैं दोस्तों भढ़कर इस साल के quarter 1 के अंदर हो गया तीन हजा चपन पोइंट शिक्स टू करोड रूपे तो यहां देख सकते हैं दोस्तों कि टोटल जो रिविन्यू है उसके अंदर महिंद्रा एंड महिंद्रा फाइनेंस के जो टोटल जो रिविन्यू है उसके अंदर दोस्तों लगबग 8.31 परसेंट की जो है वर्दी देखने को मिल है रिविन्यू के अंदर तो यह एक बहुती सांदार बात है कि कोविड नैंटीन और लोगडाउन जैसी इस्तिती के अंदर इसके जो रिविन्यू है उसके अंदर दोस्तों 8.31 परसेंट की ग्रोथ जो है देखने को मिली है यह बहुती सांदार बात है और एक बिल्कुल वेलकम जो है एक स्वागत करने योगे यहाँ पर बात है अब देखे सीधा चलते हैं यहाँ पर टोटल जो इंकम है उसके उपर हम ज्यादा चर्चा नहीं करेंगे सीधा हमने रिविन्यू प्रोम ओप्रेशन से जो है वो देख लिए तो शीधा यह आप देखना चाओ तो टोटल जो इंकम है उसको भी आप देख सकते हैं तो देखे दोस्तो पिछले साल के क्वाटर वन के तना टोटल इंकम थी 2838.42 क्रोड रुपे जो बढ़कर इस साल के क्वाटर वन के अंदर हो गई दोस्तो 3068.68 क्रोड रुपे तो यहाँ भी देखे दोस्तो पिछले साल के वन था उसके अंदर टोटल एक्सपेंसेज थे 2691.75 क्रोड रुपे ठीक है जो दोस्तो थोड़ा सा एक्सपेंसेज बढ़ गया इस साल के क्वाटर वन के अंदर 28006.86 क्रोड रुपे तो यहां एक्सपेंसेज है उसके अंदर भी हलकी जो है वर्दी देखने को मिली है अब दोस्तो शीधा हम चलेंगे इसके जो जो नेट जो प्रोफिट है उसके उपर चलते है ठीक है अब बात कर लेते हैं देखिए प्रोफिट फोर द इसको हम यहाँ पर देखते हैं ठीक है दोस्तो अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर देखिए total comprehensive income for the period यानि net profit के उपर ठीक है जो यह period है उसका comprehensive income है वो देख लेते हैं तो दोस्तो पिछले साल के quarter जो वन था उसके अंदर जो महिंद्रा एंड महिंद्रा फाइनेंस की जो total comprehensive income थी वहती मातर 92.62 क्रोड रूपै जो दोस्तो भढ़ कर इस साल के quarter वन के अंदर होगी 440.65 क्रोड रूपै तो यहाँ आप देख सकते हैं दोस्तो पिछले साल के quarter वन की तुलना में इस साल के quarter वन के अंदर total जो comprehensive income है उसके अंदर दोस्तो लगबग 345.76% दोस्तो 345.76% की वर्दी देखने को मिलिये total comprehensive income के अंदर है यानि दोस्तो आप यह कह सकते हैं कि total comprehensive income है जो net profit है वह है लगबग 3.75 गुणा जो है भढ़ गया है पिछले साल के quarter वन की तुलना में इस साल के quarter वन के अंदर है तो दोस्तो जो total comprehensive income है उसके अंदर 345.76% की वर् earning per share की उपर तो इसकी फेश वेली दो रूपय है तो earning per share देखिए दोस्तो पिछले साल के quarter 1 के अंदर था basic हम diluted 1.74 ठीक है जो दोस्तो बढ़ कर इस साल के quarter 1 के अंदर हो गया basic हो गया 7.01 और diluted 7 ठीक है तो यहां भी बहुत ही बड़ी सांदार जो वर्दी देखने को मिलिय earning per share के अंदर तो overall कहें तो result बहुत ही अच्छा रहा है तो यहां पर आप देख सकते हैं कि company के board of directors ने ठीक है तीन अजार 500 क्रोड रुपे की जो राशी है जुटाने के लिए जो proposal है उसको अपरूड कर दिया है और यह जो राशी है वो existing shareholder है उनके through ठीक है right issue लाकर जुट बहुत एक अच्छे discount के ओपर जो है वो दिया जा सकता है और 3500 क्रोड रुपे की राशी जो है वो company जुटाएगी अब देखिए दोस्तों और अच्छी एक बात है कि जो company का जो AUM है यानि assets under management है उसके अंदर दोस्तों लगबग 14% की वर्दी जो है देखने को मिली है तो तो यहां आप देख सकते कि महिंद्रा एंड महिंद्रा फाइने सर्विस जो है मिड़के स्टोक है और company देखिए लौन्स जो है वो प्रोवाइड करवाती है जो वहिकल से उसके उपर वही उसकी में जो है इंकम है ठीक है तो कंजूमर्स जो फाइनेंस है वो यानि स्टोक बिल्कुल अपनी जो बुक्वे लिए उसके आज पास में दोस्तों ट्रेड कर रहा है आलाएंकि आज जो है इसके इंदर अच्छी ग्रोध जो है देखने को मिली है मार्केट केप है वह है 12,630 करोड रूपे का ठीक है अब चलते हैं इसके चारट के उपर अ अंदर आज जो है 10.44% की तेजी देखने को मिली इसके सांदार जो रिजल्ट आये थे उसकी वज़े से ठीक है और आप देख सकते हैं दोस्तों कि पिछले कुछ टाइम सी स्टोक के अंदर लगातार जो है तेजी देखने को मिली है यहीं से जो है स्टोक ने एक अच्छा म आप प्रेलिंग पिल्कुल स्टो रखना जो है यहीं से अंदर आपम आपको अपना प्रॉपिट बिलकुल सेंखिए रखना चाहिए और उसका एक तरीका है आप ट्रेलिंग इस्टोप लोस जो है उसका यूज करें ट्रेलिंग इस्टोप लोस के अंदर आपको क्या करना है कि माल लीजिए अभी देखे महिंद्रा इंड महिंद्रा फाइनेंस है 230 रूपे के उपर आ गया तो आप एक जो स्टोप लोस को जो है उपर कर लिजिए 230 पर 235 के उपर तो इस परकार से आप अपने स्टोप लोस जो है वो ट्रेलिंग स्टोप लोसे रखे ठीक है और अपने प्रोफिट को बिल्कुर सुरक्षित रखे तो यह आपको तरीका अपनाना है अब देखे चलते हैं सिधे इस सपोट प्राइस है वह लगबग 165 रुपे के आसपास में निकल के आता है और एक जो उसके बाद में जो बड़ा जो सपोट प्राइस है वह है 150 यह एक सो पचास पास निकल के आ रहा है वीकली चार्ट के उपर अब चलते हैं इसके वन डे के चार्ट पर यहां पर हमने दे के 228 रुपे 90 पैसे के उपर इसकी क्लोजिंग दिखा रहा चार्ट के उपर लेकिन 239.60 के उपर जो है एनसी के ऊपर यहां आप देख सकते हैं दोस्तों कि 100 दिन का जो मूविंग एवरेज है वह निकल के आ रहा है 193.92 तो यह आपका एक नीचे के लिए सपोर्ट और जो यह पिछेतर दिन का जो मूविंग एवरेज है वह 165 रुपे से लेकर 169 के बीच में निकल के आ रहे हैं तो यह लेवर से भी आपको ध्यान में रखने हैं और अब देखे सबसे एक इंपोर्टेंट चीज बताता हूँ आपको कि यहां आप ध्यान से मसेडी का जी रह सकती है ऐसी पोशिबिलिटी जो है मसेडी के पैटरन के उपर दोस्तो बन रही है ठीक है अब देखे सपोर्ट लेवल्स देख लेते हैं तो के चारट के उपर देखे पहला जो सपोर्ट है वह लगबग 200 रूपे के आस पास निकल के आ रहा है उसके बाद में अगल जो सपोर्ट है वह निकल के आ रहा है दोस्तो वन जो 80 के जो लेवल्स है उसके आस पास में 180 के उपर तीसर सपोर्ट लेवल है निकल के आ रहा है और उसके बाद में दोस्तो अगला एक जो बड़ा जो सपोर्ट लेवल है वह 175 के उपर निकल के आ रहा है वंडे के चारट क भाग जाते हैं तो कभी भी उन्वी शुक के पीछे नहीं दोड़ना है क्योंकि कई बार होता क्या है कि इतने हाई से ले जाते हैं वहाँ हाई के उपर आप बैंग लेते हैं उसके बाद में कुछ ऐसी सिच्वेशन बन जाती है कि stock जो है उसके अंदर लगनतार गिरावट सुरू हो जाती है या market के अंदर अगर गिरावट सुरू हो जाएगी तो इसी stock के अंदर भी गिरावट जो है शुरू हो जाएगी तो 228 रुपए और 90 पैसे जो 230 को जो लेवल से हैं यहां पर आपको investment करने से बचना चाहिए ठीक है और अगर बिल्कुल आपको ऐसा ही लग रहा है कि नहीं है तो बिल्कुल नीची आएगा है नहीं और यहां से बहुत ज़्यादा upside ही जाएगा तो current जो लेवल है 230 रुपे की उपर उसके उपर आपको बिल्कुल एक small से small या तो दोस्तो जो पहला जो निवेस है वह आपको देखे यह लेवल से देखने को मिले 200 से 220 के लेवल से अगर आपको देखने को मिले तो आपको investment है यहां पर करना है और जहां तक हो सके 200 के आसपास में जो है पहला investment है वो करना है 200 से 220 के उपर आपको पहला investment है वो करना है ले लेकिन देखिए अगर आपको 150 से 150 से 175 की जो लेवल्स हैं अगर देखने को मिले देखिया इसकी सम्हाववना बहुत कम आई सी स्थोक के अंदर लेकर यह भी नहीं कर से ठीक है तो आपको यह लेवल भी ध्यान में रखना है अगर आपको 150-150 के लेवल अगर देखने को मिले किस्मत से ठीक है तो वहाँ पे आपको second जो investment है या दूसरा जो निवेस है वो आपको या एक थोड़ा बड़ा investment है वो आप इसी स्टोक के अंदर दोस्तो 150-150 के लेवल के है ठीक है तो पहला investment 200-220 के उपर और second investment जो कभी future के अंदर अगर ये लेवल मिले तो 150-150 के उपर तो यह हो गया दोस्तो हमारा आज का वीडियो महिंद्रा एंड महिंद्रा फाइनेंस के उपर अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करे अधनेवाद जे हिंड बंदे मातरम बंदे मातरम बंदे मातरम